Godse और गांधी दोनों ही जिंदा हैं। अप्रत्यक्ष रूप से आपको दिखते होंगे आपके आसपास आए दिन की घटनाओं में, आए दिन के संवादों में, आए दिन के कार्यक्रमों में और आए दिन के लोगों के मध्य उनकी सोच में, उनकी बोली में, उनकी विचारधारा में, उनके हाव भाव में। देश में इलेक्शन होते हैं, होते रहेंगे, हो भी रहे हैं और होने भी वाले हैं, लेकिन देश में चुनाव का माहौल और चुनाव के माहौल में खड़े हुए प्रतिनिधियों का वक्तव्य आपको कहीं ना कहीं ये पूर्ण रूप से बताता होगा कि इस देश में कौन जिंदा है, कौन मर चुका है। चार दिन पूर्व इस देश में गांधी शांति यात्रा भी चल रही है, जो वर्तमान में सत्ता काबिज है उसके द्वारा निकाली जा रही है। लेकिन जब उसी सत्ता के प्रतिनिधि गांधी के हत्यारों को कई कई उपाधियों से सम्मानित कर देते हैं, गांधी की विचारधारा को जो लोग नहीं मानते हैं उसका सम्मान कर देते हैं, और हम जैसे मूर्ख समाज के लोग भी गांधी के हत्यारे को जो लोग देशभक्त बताते हैं उसको चुनकर संसद में भेज देते हैं। गांधी की हत्या हमने की और गांधी के हत्यारों को सम्मान आज हम दे रहे हैं, उसको ऐसे मकाम पर पहुंचा दिया है। और जैसा कि कहा था ना, गांधी ने इस संसद को एक शब्द प्रयोग किया था कि वेश्या है। वेश्या नहीं कहा था, वेश्या है, वेश्या। लोग कहते हैं गांधी ने स्त्री सम्मान नहीं किया, गांधी ने संसद को वेश्या कह दिया। वेश्या नहीं, वेश्या कहा, क्योंकि गांधी गुजराती थे और गुजराती में बनियों के लिए, व्यापारियों के लिए वैश्या शब्द का यूज़ किया जाता था, जो अपने व्यापार का लाभ चाहने के लिए किसी भी कीमत पर जा सकता है। वही संसद करती है कि अपना लाभ पाने के लिए वो किसी भी किसी भी स्तर पर नीचे गिर सकती है। इसीलिए गांधी ने संसद को वैश्या कहा था। और उसी संसद में हमने ऐसे मौत के सौदागरों को भेज दिया है जो कहीं ना कहीं इस देश में लाशों पर खड़े होकर एक एक तख्त पर पहुंचना चाहते हैं। आज के गोडसे की बात करते हैं या उस गोडसे की विचारधारा की बात करते हैं। किसी धर्म संगठन से मेरा विशेष ना लगाव है ना ही जुड़ाव है। क्या करूं, इस देशभक्तों की भीड़ में एकमात्र देशद्रोही बनने का जिम्मा जो लिया है। सुनिए इस देशद्रोही को। दिल्ली में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं 8 फरवरी को, और जब कुछ महीनों पूर्व दिल्ली के चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चुनावों की तारीख का ऐलान किया था, उस वक्त उन्होंने एक ऐसी बात कही थी जो दिल्ली के चुनाव आयोग ने उससे पूर्व कभी नहीं कही थी। क्या थी वो बात? उस वीडियो का मैं लिंक दूंगा, आप देखिएगा उस बात को। इंग्लिश में है, मैं हिंदी में बताऊंगा। चुनाव आयोग के अध्यक्ष या प्रतिनिधि कहते हैं कि हो सकता है कि चुनाव की तारीख को टाला जाए या टालने की संभावनाएं आ सकती हैं। यानी कि दिल्ली में दो महीने के बाद इलेक्शन है, नवंबर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, दिसंबर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं चुनाव आयोग के वो प्रतिनिधि कि हो सकता है कि आठ फरवरी को चुनाव ना हो सके दिल्ली में, ऐसा माहौल ना हो, चुनाव को टाला जा सके।
तो इससे आप इस बात का अंदेशा लगा सकते हैं कि तीन महीने पूर्व या दो महीने पूर्व चुनाव आयोग के अध्यक्ष को दिल्ली के यह अंदेशा क्यों होने लगता है, यह आभास क्यों होने लगता है कि दिल्ली में चुनाव टाला जा सकता है या तय तारीख पर नहीं हो सकता है या चुनाव के समय बहुत सी अर्थ अड़चने या सांप्रदायिक माहौल पनप सकता है। उस व्यक्ति के भय को, उस व्यक्ति के डर को और उस व्यक्ति के मुख से कही हुई अप्रत्यक्ष सच्चाई को जानने समझने का प्रयास करना चाहिए दर्शकों को और सुनने वाले श्रोताओं को। कि वीडियो को कुछ लोग आंखों से देखते हैं, कुछ लोग कानों से देखते हैं, कुछ लोग देखने के लिए देखते हैं, समझने के लिए बहुत कम लोग देखते हैं। और सच्चाई को जानने के लिए आपको सच्चाई की उस दलदल में उतरना पड़ेगा जहां अधिकांश लोग आपको निर्वस्त्र दिखते हैं। गृह मंत्री इस देश का, इस देश का गृह मंत्री जब देश के समक्ष असत्य, असामाजिक, अप्रत्याशित और निशब्द रहने वाले वाक्यों या शब्दों का चयन करता है तो इस देश की सत्ता के जो नुमाइंदे हैं उन पर सवाल खड़ा करना लाजमी हो जाता है। एक बात जो हमने पूर्व में कहीं ना कहीं कही आपसे या नहीं कही मैं नहीं जानता, लेकिन अब कह देता हूँ कि एक व्यक्ति हुए हैं इतिहास में ही, उन्होंने एक रिपोर्ट या खुफिया एजेंसी में सदस्य रहे थे, गोविंद बल्लभ पंत। उन्होंने भी एक रिपोर्ट जाहिर की है गांधी की हत्या के बाद गोडसे के बयान को लेकर और इसकी छानबीन पर। उस रिपोर्ट को भी पढ़िएगा, गोविंद बल्लभ पंत रिपोर्ट बोलते हैं उसको, उसका भी आप थोड़ा पढ़िएगा। अब बात आज के गोडसों की, आज की विचारधारा की। देश का व्यक्ति एक मंच से खड़े होकर ये कहता है, जिस पर अर्थव्यवस्था की जिम्मेदारी है अनुराग ठाकुर, कि देश के गद्दारों को पब्लिक कहती है गोली मारो बीप बीप बीप। फिर कहता है देश के गद्दारों को गोली मारो, पब्लिक कहती है बीप बीप बीप। फिर पुनः कहता है देश के गद्दारों को पब्लिक कहती है बीप बीप बीप। और जैसे ही तीसरी बार वह व्यक्ति मंच से उच्चारण करता है, उसी व्यक्ति के पीछे खड़ा हुआ एक व्यक्ति जनता की आवाज़ में आवाज़ लगाते हुए कहता है कि बीप बीप बीप, तब वीडियो ख़त्म हो जाता है। और देश का गृह मंत्री कहता है दिल्ली के बाबरपुर की चुनावी सभा में कि ऐसा बटन दबाए देश की बाबरपुर की जनता कि करंट लगे जाके शाहीन बाग में। करंट आप किसको लगाना चाहते हैं या किसको आप नुकसान पहुंचाना चाहते हैं जो आपका दुश्मन है। फिर वही गृह मंत्री कहता है इस देश में कि आप इस देश में भारत के साथ खड़े हैं या शाहीन बाग के साथ खड़े हैं। यानी कि इस देश का गृह मंत्री ये आरोप नहीं, ये नुमाइंदा ऐसा व्यक्ति ऐसा व्यक्ति ऐसा वक्तव्य दे रहा है, ऐसा प्रमाण पत्र बांट रहा है कि संविधान या भारत या लोकतंत्र में या भारत में डेमोक्रेसी में शाहीन बाग है ही नहीं, वो भारत का हिस्सा ही नहीं है और वहाँ के लोग ना ही भारतवासी हैं। और वहीं एक और मंत्री हैं वर्मा जी। कई व्यक्तियों का नाम लेना अच्छा नहीं लगता है, पात्रा जैसे लोगों का।
वो व्यक्ति बलात्कार तक की बात करता है कि यदि मोदी जी इस देश के पीएम, गृह मंत्री अमित शाह नहीं होंगे तो देश में माहौल बिगड़ जाएगा। जनाब, पिछले एक वर्ष लगभग कुछ महीनों से देश का गृह मंत्री अमित शाह जी हैं माननीय, और छः वर्षों से देश के पीएम प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी हैं, तो क्या देश में क्राइम रुक गया? वो चुनाव आयोग क्या एक्शन लेता है? खाली एक नोटिस दे देता है कि कुछ दिनों के लिए वो लोग चुनाव प्रचार नहीं कर सकते हैं। इस देश में जब 30 जनवरी 1948 को गोदी गोली मारता है गोडसे भीड़ में जाके गांधीवादियों के बीच में, तब भी सवाल उठता है। और कल जो दिल्ली में जामिया नगर में घटना घटती है, एक व्यक्ति जो अपने आप को राम भक्त बताता है, हाथ में देसी कट्टा लेकर पुलिस की मौजूदगी में, पुलिस जिसके कम से कम 50 से 100 मीटर की दूरी पर खड़ी है, पुलिस पूरे अपने अस्त्र शस्त्र के साथ खड़ी है, वह पुलिस उस व्यक्ति को ना ही रोकती है ना ही चेतावनी देती है। वारदात होने के बाद उस व्यक्ति को पकड़ती है और वह व्यक्ति कहते हुए गोली चला देता है। राम भक्त या राम गोपाल कहे नाम ना, व्यक्ति नाम से मजहब जोड़ लेते हैं कि ये लो आज़ादी। ये कौन लोग हैं जो देश में आज़ादी देना चाहते हैं और ये ऐसे कौन लोग हैं जो इस देश में ऐसी विचारधारा को खड़ा कर रहे हैं जो कहते हैं ये लो आज़ादी। और प्रशासन के द्वारा यानी कि अमित शाह के द्वारा एक ट्वीट किया जाता है कि ऐसे लोगों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी, छानबीन की जाएगी तथ्यों की। आप किस चीज़ की छानबीन करेंगे? छानबीन उन तथ्यों की की जाती है जनाब जो तथ्य आपके समक्ष ना हो या छुपाए जा रहे हों। आपके समक्ष वीडियो हैं, सैकड़ों की संख्या में गवाह हैं, दसियों की संख्या में वहाँ टीवी या पत्रकार मौजूद थे, उनके बयानात हैं, पुलिस वाले हैं जो हाथ बांधे खड़े हुए हैं, आपको पिक्स में पिक्चर में दिख रहे होंगे। आप किस चीज़ की छानबीन करेंगे? क्या छानबीन आप स्वयं के ऊपर करेंगे? अमित शाह जी जो कहते हैं कि करंट ऐसा ऐसा बटन दबाइए करंट जाके शाहीन बाग की महिलाओं को लगे, या उन मंत्रियों पर आप क्या कार्रवाई करेंगे संबित पात्रा जैसे व्यक्तियों पर जो कहते हैं कि शाहीन बाग नहीं ये Tauheen Bagh है? क्या आप अपने ही पार्टी के उस व्यक्ति पर, कपिल मिश्रा पर कार्रवाई करेंगे जो कहता है कि मिनी पाकिस्तान है, आठ फरवरी को इंडिया पाकिस्तान के बीच मैच होने वाला है? तो आप किन लोगों पर कार्रवाई करेंगे? ये देश के संविधान की जो आत्मा है जनता, उसको फैसला करना है कि वो किन का साथ देना चाहती है और क्यों देना चाहती है। ये आप तय करिए कि इस देश में गोली मारने वाले संवादों को, करंट लगने वाले संवादों को, सेना का किस प्रकार से अपमान किया जाता है ऐसे मंत्रालयों को, इस देश को पाकिस्तान बताने वालों को, फर्जी वक्तव्यों को या बड़े-बड़े मंच से गांधी की बातों को अधूरा कोट करने वालों की क्रोनोलॉजी को समझिए आप कि किस प्रकार की क्रोनोलॉजी इस देश में चलाई जा रही है या बताई जा रही है, उनको आप समझिए, जानिए।
हो सकता है किसी व्यक्ति के मुख से कोई बात जल्दबाजी में या गुस्से में निकल जाती है, लेकिन एक बार निकलती है, दो बार निकलती है। यदि वही बात किसी व्यक्ति के मुख से और बड़े-बड़े मंचों से बार-बार पुनः निकलती है तो वह व्यक्ति गलती नहीं कर रहा है, वह व्यक्ति अपनी बात को सही मानते हुए स्पष्ट कर रहा है और कह रहा है और उसके पीछे तर्क भी देता है। और जब पत्रकार सवाल करते हैं इस मुल्क में तो उनको कहा जाता है कि दूसरे मुल्क में जाइए। जब छात्र सवाल करता है तो कहते हैं कि आप देशभक्त नहीं हो, दूसरे मुल्क में जाइए। इस देश में सैकड़ों की संख्या में लोगों पर अनुच्छेद एक सौ चवालीस, एक सौ चौ, एक सौ चौबीस एक लगा हुआ है देशद्रोह का आरोप। कुछ महीने पूर्व मुझ पे भी लगा था, हटा है नहीं हटा है वो तो सत्ता बताएगी। और इस देश में कभी भी आप लोगों के अभिव्यक्ति के अधिकार को छीन लेते हैं और गोडसे जैसी सोच के व्यक्तियों को अभिव्यक्ति का अधिकार आप पूर्णतः दे देते हैं, अस्त्र शस्त्रों के साथ दे देते हैं, पूरी सुरक्षा प्रदान करते हैं उनको। तो देश की जनता को तय करना पड़ेगा आज ये कि वो किसके साथ खड़ी होना चाहती है। वो इस देश में खाली और खाली वोट देना ही अपना अधिकार जानना चाहती है या इस देश का नागरिक भी होना चाहती है। क्योंकि अगर यदि आप देश के नागरिक नहीं हैं तो आपका कोई अस्तित्व नहीं है। इतिहास रहा है देश में नागरिकता प्रदान करने का, और इस देश में लोगों के कालक्रम के अनुसार जो सत्ताएं कहती हैं कि क्रोनोलॉजी क्या है गोडसे जैसी सोच की, तो उस विचारधारा को आप समझिए, जानिए। और सीए से पूर्व मैं एक वीडियो करने वाला हूँ छात्रों की स्वतंत्रताओं के अधिकार पर। तो पुनः आपको नमस्कार। देशभक्तों की भीड़ में आपका देशद्रोही आपके समक्ष पुनः प्रस्तुत रहूँगा। नमस्कार।